Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ Smoothening, rebonding और keratin के बाद अपनी फुल रूटीन शेयर करूंगी कि keratin, rebonding या Smoothening करवाने के बाद मैं किस तरह से अपने बालों का ध्यान रखती हूँ। वैसे मैंने Smoothening करवाई है और Smoothening करवाए हुए मुझे बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है। इतना टाइम होने के बाद भी आप मेरे बाल देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा सुंदर है, बेंड मेरे बालों में नहीं पड़ा है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम नहीं है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम नहीं है, मेरे बाल बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुए हैं। अब तो मेरे, अ, मुझे Smoothening करवाए हुए कम से कम डेढ़ साल हो चुका है, तो इतनी देर बाद भी मेरे बाल इतने अच्छे कैसे हैं, ये रूटीन मैं आपके साथ शेयर करूंगी। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ सबसे पहले तो आप मेरी पुरानी कोई भी वीडियो निकाल कर देख लीजिए, उसमें मैंने सबसे पहले यही बताया है कि मैं Oiling हमेशा करती हूँ, रूटीन में Oiling करती हूँ और हफ्ते में एक से दो बार मैं Oiling ज़रूर करती हूँ। जब भी मैं हेयर वॉश करती हूँ, हेयर वॉश करने के बाद दो, दो दिन मैं अपने बालों पर ऑयल नहीं लगाती हूँ, क्योंकि मैंने Smoothening करवाई है तो खुले बाल भी अच्छे लगते हैं। बट मैंने Oiling को कभी भी स्किप नहीं किया। Oiling मेरी रूटीन है, Oiling मैं हमेशा करके रखती हूँ। जो ऑयल आपको अच्छा लगता है वो ऑयल यूज़ कीजिए, मस्टर्ड ऑयल, आंवला ऑयल, कोकोनट ऑयल, कोई प्रोफेशनल ऑयल, जो भी ऑयल आप यूज़ करना चाहते हैं वो ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं। बट Oiling को कभी भी स्किप मत कीजिए, Oiling हमेशा करनी चाहिए। Oiling से ही आपके बाल हेल्दी रहेंगे, हेयर फॉल नहीं होगा, बाल, अ, बाल आपके लंबे होंगे, लेंथ इंक्रीज़ होगी। मतलब कि हेयर से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स का एक ही सोल्यूशन है Oiling. टाइम पर Oiling करें, हफ्ते में दो बार हेयर वॉश करें, अच्छे वाले प्रोडक्ट यूज़ करें। अगर आपने Smoothening, rebonding या keratin करवाई है, अगर आपने Smoothening, rebonding या keratin नहीं करवाई तो आप कोई भी अच्छे वाले शैम्पू यूज़ कर सकते हैं, रीज़नेबल प्राइस वाले, जैसे क्लिनिक प्लस हो गया, डव शैम्पू हो गया, वो भी यूज़ कर सकते हैं, आयुर शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आपने कोई प्रोफेशनल ट्रीटमेंट लिया तो आपको प्रोफेशनल शैम्पू ही यूज़ करने पड़ेंगे। तो देखिए इस तरह से आप Oiling कीजिए, बहुत ज़्यादा हैवी हेयर Oiling आपको अपने बालों पर नहीं करनी है, थोड़ा सा ऑयल अपने बालों पर लगाना है, लेंथ एंड स्कैल्प पर अच्छी तरह से Oiling करनी है और इसे आप ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं। अगर आपको ओवरनाइट इसे नहीं रखना तो दो से तीन घंटे Oiling को, अ, Oiling करके रखें। इसके बाद आप हेयर वॉश कर लीजिए, आपको बालों से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। चाहे आपने Smoothening करवाई है फिर भी आप Oiling कर सकते हैं। Smoothening करवाने के बाद सिर्फ एक से डेढ़ महीना आपको Oiling नहीं करनी है, उसके बाद आप रूटीन में Oiling कीजिए, इसे बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। तो मेरी रूटीन तो यही है कि मैं Oiling अपने बालों पर हमेशा करती हूँ। इसके अलावा जो मैं एक चीज़ और बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ वो है दही। दही को मैंने बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया है, मतलब गर्मियों में तो मुझे इतना अच्छा लगता है दही को यूज़ करना, ये एज अ कंडीशनर वर्क करती है।
और दही लगाने से डैंड्रफ बिल्कुल नहीं होता, बाल स्मूथ सिल्की सॉफ्ट हो जाते हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है दही। दही आप यूज़ कर सकते हैं Smoothening, rebonding, keratin करवाने के बाद भी आप दही का यूज़ कर सकते हैं। इससे आपके बालों को कोई भी किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा। तो दही को ज़रूर यूज़ कीजिए, चाहे आपने rebonding करवाई है चाहे नहीं करवाई, फिर भी दही का यूज़ ज़रूर कीजिए। इसके अलावा गाइज़ हफ्ते में दो बार मैं हेयर वॉश ज़रूर करती हूँ। गर्मियाँ और सर्दियाँ दोनों में मैं हफ्ते में दो बार हेयर वॉश करती हूँ। हफ्ते में दो बार हेयर वॉश ज़रूर करना चाहिए। अगर आपने Oiling को एक एक हफ्ता करके रखा है तो उससे भी आ, मतलब ना बाल ख़राब हो जाते हैं। तो हफ्ते में दो बार हेयर वॉश ज़रूर कीजिए। जो भी आप शैम्पू यूज़ कर रहे हैं उसे पानी में मिक्स करके यूज़ कीजिए। इससे जो भी शैम्पू में केमिकल डाले होते हैं वो आपको ये बालों पर बिल्कुल भी असर नहीं करते हैं। इसीलिए इसे अच्छी तरह से पानी में मिक्स करके फिर यूज़ कीजिए। आप कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हैं, मैट्रिक्स के प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं, लॉरियल के प्रोडक्ट या फिर कोई भी अच्छे हुए प्रोफेशनल प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। बट हफ्ते में दो बार आपको हेयर वॉश ज़रूर करना है, कंडीशनर अपने बालों पर ज़रूर लगाना है, मास्क का यूज़ ज़रूर करना है। मैं तो मास्क ही यूज़ करती हूँ, मास्क को मैं एज अ कंडीशनर ही यूज़ करती हूँ, कंडीशनर मैं कम यूज़ करती हूँ। मास्क से ना हमारे बालों में टेंगल्स बिल्कुल नहीं पड़ते हैं, बाल स्मूथ सिल्की सॉफ्ट हो जाते हैं। मैंने अपनी पूरी Smoothening में मैट्रिक्स के प्रोडक्ट ही ज़्यादा यूज़ किए हैं या फिर बायोलाज के प्रोडक्ट मैंने यूज़ किए हैं, मुझे उनके रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। आपको जो शैम्पू अच्छा लगता है वो आप यूज़ कीजिए। कंडीशनर ज़रूर अपने बालों पर लगाएं, मास्क ज़रूर लगाएं और हफ्ते में दो बार हेयर वॉश ज़रूर करें। अपने बालों पर हीटिंग टूल्स का ज़्यादा यूज़ मत कीजिए, जैसे कि स्ट्रेटनर हो गया या फिर ड्रायर हो गया, इनका यूज़ मत कीजिए। इससे हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा डैमेज होते हैं। नेचुरल सनलाइट में अपने बालों को एयर ड्राई होने दें, इससे हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहते हैं। इसके अलावा Oiling ज़रूर करें और दही का भी यूज़ करें। ये दो तीन चीज़ें भी अगर आप कर लेंगे ना तो आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा, बल्कि आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, आपके बाल बालों की लेंथ इंक्रीज़ होगी। और Smoothening करवाने के बाद भी आपकी Smoothening ना कम से कम दो ढाई सालों तक टिकी रह सकती है। कई लोग मुझे कमेंट करते हैं कि हमें Smoothening करवाए दो महीने हुए हैं, हमारे बाल ख़राब हो गए हैं, हमें चार महीने हुए हैं, हमारे बाल ख़राब हो गए हैं। तो मैं आपको यही कहना चाहूँगी कि अपने बालों की अच्छी केयर करें। अगर आप अपने बालों की अच्छी केयर करेंगे तो आपके बालों को कोई भी किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा। मैं पिछले दो सालों से Smoothening की वीडियोस आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो दो सालों डेढ़ साल के बाद भी आप मेरे बाल देख सकते हैं कि मेरे बालों में बिल्कुल भी बेंड नहीं पड़ा। मैंने दोबारा Smoothening नहीं करवाई है, कोई भी मैंने ट्रीटमेंट नहीं ली है, फिर भी आप मेरे बाल देख सकते हैं कि मेरे बाल कितने ज़्यादा हेल्दी हैं, कितने शाइनी हैं, कितने Straight है, कोई बेंड मेरे बालों में नहीं पड़ा। मैंने कटिंग नहीं करवाई है, कुछ भी मैंने नहीं किया, फिर भी मेरे बाल बिल्कुल एज it is हैं। तो अगर भी अगर आपने भी कोई प्रोफेशनल ट्रीटमेंट अपने बालों पर करवाई है तो आप अपने बालों की अच्छी वाली केयर करें। जो जैसे कि मैंने बताया कि आप दही का यूज़ कर सकते हैं, Oiling अच्छे से करें। तो गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ मिलूँगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.